सुप्रिया, शुरुआत आपसे कर रही हूँ, भगदड़ इतनी क्यों है कांग्रेस में? इस बात पर पार्टी के भीतर कोई इंट्रोस्पेक्शन है क्या?
आप सबको मेरा नमस्कार। मेरा अपना मानना है कि इस समय विपक्ष की राजनीति करना बड़ा मुश्किल है और इसलिए मुश्किल है क्योंकि अगर आप विपक्ष में हैं और सरकार से सवाल पूछते हैं तो आपके खिलाफ लांछन लगाए जाएँगे, आपके खिलाफ दुष्प्रचार किया जाएगा, सब कुछ नहीं होगा तो आपको प्रलोभन दिया जाएगा, उससे भी बात नहीं बनेगी तो आपके पास ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स कभी सच कभी झूठ केसेस में लगा दी जाएगी। तो अगर आपके अंदर कलेजा है, अगर आपके अंदर हौसला है तो आप लड़ेंगे, नहीं तो अगर आप आइडियोलॉजिकल समर सॉल्ट मारकर कांग्रेस से बीजेपी में जा सकते हैं तो मेरा अपना मानना है कल नहीं आज चले जाइए। इसलिए चले जाइए क्योंकि यहाँ पर डरपोक होकर, यहाँ पर दबकर, यहाँ पर संशय में राजनीति नहीं की जा सकती। अब यह आमने सामने की लड़ाई है और इस आमने सामने की लड़ाई के लिए हौसला चाहिए, पहली चीज। दूसरी चीज, ये नैरेटिव बनाने का भी एक तरीका होता है। भारतीय जनता पार्टी ने, और क्या ट्रिगर है उसका, उस पर मैं बिल्कुल खुलकर बोल देती हूँ। हमारे तीन सांसद कर्नाटका में चुने गए, उनको पहले तो मेरी बधाई। लेकिन हिमाचल में क्या हुआ? हिमाचल में हमारे कैंडिडेट अभिषेक मनु सिंघवी जी चुनाव हार गए। इसलिए हार गए क्योंकि क्रॉस वोटिंग हो गई। यहाँ पर मैं एक चीज कहना चाहती हूँ, और यही भारतीय जनता पार्टी की असलियत है। उन्होंने क्यों 25 सिर्फ उम्मीदवार होते हुए उस पार्टी के खिलाफ कैंडिडेट द्वारा जिसके पास 43 थे, उनके पास हमेशा से एक प्लान था। हम कहाँ पर गलत थे मैं आपको बताती हूँ। हम गलत थे कि हमको लगा कि वो इस हद तक नहीं गिर सकते हैं, वो ऐसा नहीं कर पाएँगे, वो हमारी गलती थी। सामने वाले के गिरने की कोई हद नहीं है। सामने वाले ने कोई भी मान्यता, कोई भी मर्यादा, कोई भी नियम, कोई भी कानून, कोई भी लोकतंत्र की परिभाषा ताक पर रखकर राजनीति करने का मन बना लिया।
सुप्रिया जी, मैं इस पर आऊँगी कि भाई आपको ये अंदाजा नहीं था कि लड़ाई कितनी मुश्किल है गोवा के बाद, अरुणाचल प्रदेश के बाद, कर्नाटका के बाद, मध्य प्रदेश के बाद।
हमारी चूक यहाँ पर हुई।
अगर आप जैसी राष्ट्रीय प्रवक्ता ये कह रही है कि कांग्रेस को ये अंदाजा नहीं था, तो ये भी चूक हुई क्या पार्टी से कि अंदाजा नहीं था?
हाँ, नहीं, हम हमें अंदाजा इस बात का नहीं था कि सामने वाला 25 वोट लेकर 43 वोट वाली पार्टी के साथ इस तरह का षड्यंत्र रचने की लोकतंत्र में सोच रहा है, लेकिन वो हमारी चूक थी। और इसलिए चूक थी, मैं मानती हूं चूक थी, क्योंकि जो पार्टी एक साल के मेयर के चुनाव के लिए 36 बैलेट पेपर में अनिल मसीह की मसीहा बनके खड़ी हो जाती है, वो तो ये करती। यहाँ पर बिल्कुल चूक थी। हम उनके ओछेपन, उनकी गिरने की हद को नहीं समझ पाए। यहाँ पर मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत हूँ और मानती हूँ कि राजनीति इतने निम्न स्तर की भारतीय जनता पार्टी करती है कि वो करने के लिए समझना जरूरी है कि आप कितना गिरने को तैयार हैं।
लेकिन सुप्रिया जी, फिर एक सवाल ये भी है कि सुखविंदर सुक्खू से नाराज हैं विधायक आपके, जिसकी सुनवाई नहीं हो रही थी और उन तीन, अभी ये खबर भी है कि तीन विधायक ये कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री बदल दीजिए, हम लौट आएँगे, हमारी कांग्रेस आला कमान से कोई दिक्कत नहीं। तो ये इंटरनल पॉलिटिक्स भी समझने में, विधायकों की नाराजगी समझने में भी फेल रही क्या कांग्रेस?
गरिमा जी, गरिमा गरिमा जी, राजनीति जो है ना वो महत्वाकांक्षा का दूसरा नाम है।
हम्म।
हर पार्टी में नेता, हर स्टेट में अलग अलग नेता होते हैं, उन नेताओं के कुछ उनके साथ संलग्न लोग होते हैं, जिसको अगर आम बोलचाल की भाषा में एक गुट दूसरा गुट कहा जाता है। क्या गुटबाजी भारतीय जनता पार्टी में नहीं है? है, लेकिन वहाँ पर इतना डर है कि गुट आपस में कुछ कर नहीं पाते। असलियत यह है कि पाटिल जी और रूपाणी जो पहले मुख्यमंत्री थे उनकी बोलचाल नहीं थी। अमित शाह और योगी जी का क्या सुर फुटा हुआ है दुनिया को पता है। वसुंधरा राजे वर्सेस शेखावत जग जाहिर है। नरोत्तम मिश्रा वर्सेस शिवराज सिंह चौहान जो बेचारे अब दूध की मक्खी की तरह से हटा दिए गए, सबको पता है। असलियत यह है कि हमारे यहाँ जो ये जो ये कैंप्स होते हैं वो जरूर एक कैंप दूसरे से असंतुष्ट रहता है, लेकिन वहाँ पर समन्वय बनाने की जरूरत है। मैं पूरी तरह से आश्वस्त हूँ कि यह समन्वय बन जाएगा और जरूर हमारी सरकार पूरी तरह से सुरक्षित रह के वो काम करेगी जिसके लिए उसको प्रचंड बहुमत मिला है।
हाँ। नहीं, ये तो चलिए सरकार की, हिमाचल सरकार की बात हो गई। मैं तो इससे आगे की लड़ाई देख रही हूँ 2024 की। सुप्रिया जी, मैं 10 साल के वो चेहरे गिन रही थी, दशकों तक कांग्रेस में रहने वाले चेहरे, और ये सिर्फ हिमाचल की बात नहीं है, मैं तो ओवरऑल आपसे पूछ रही हूँ। कैप्टन अमरिंदर चले गए, गुलाम नबी आजाद चले गए, आरपीएन सिंह चले गए, मिलिंद देवड़ा चले गए, अशोक चौहान चले गए, बाबा सिद्दीकी चले गए, ज्योतिरादित्य सिंधिया चले गए, वो लेगेसी थी जिनकी कांग्रेस के भीतर। तो इससे लड़ाई तो कमजोर हुई कि नहीं हुई सुप्रिया जी?
आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा है, आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा है। मुझे लगता है हमारी लड़ाई और प्रखर हुई है।
हाँ।
राहुल गांधी की आवाज को और बुलंदी मिली है, इसलिए मिली है क्योंकि ये सब लोग कोना पकड़कर मुँह भींच कर धीमे धीमे बोलते थे, मीठा मीठा बोलते थे, क्योंकि सबके पास या तो कुछ खोने को था। अगर गुलाम नबी आजाद साहब नहीं जाते तो सांसद ना रहने के पांच साल बाद भी उनको सरकारी बंगला क्यों मिला हुआ है? अगर ज्योतिरादित्य सिंधिया जी नहीं जाते तो अपने ही सचिव से हार जाने के बाद वो मंत्री कैसे बनते? अगर आरपीएन सिंह नहीं जाते तो लोकसभा हार जाने के बाद राज्यसभा में कैसे आते? ये सब लोग किसकी लड़ाई लड़ रहे थे? क्या आरपीएन सिंह जो पिछड़ी वर्ग से आते वो पिछड़ों की लड़ाई कांग्रेस में लड़ रहे थे? वो तो राजा साहब बने घूमते थे, किसी की लड़ाई नहीं लड़ रहे थे। यही हाल अमरिंदर सिंह जी का था। आप अपने फार्म से सरकार चला रहे थे, जब आपको लोगों ने और एमएलए ने जवाबदेह बनाना चाहा तो आपने भाजपा का दामन थाम लिया। अगर मैं फिर से वही बात कहूँगी, आज की तारीख में अगर कोई कांग्रेस छोड़कर भाजपा में जा सकता है, क्योंकि हमारी विचारधारा में जमीन आसमान का रात दिन का अंतर है, तो वो कभी कांग्रेस का शायद था ही नहीं।
नहीं, लेकिन सुप्रिया जी, सुप्रिया जी एक सेकेंड, आप कहते हैं कि बीजेपी ऑपरेशन लोटस करती है, सीबीआई का, ईडी का, छोटा सा छोटा सा इंटरवेंशन ले लीजिए।
इतनी कम उम्र में ज्योतिरादित्य सिंधिया जी कैबिनेट मिनिस्टर बने घूम रहे थे। नहीं नहीं, एक मिनट, पूरी बात कर लेने दीजिए मुझे, मुझे पूरी बात कर लेने दीजिए।
ऑपरेशन लोटस करती है BJP, CBI, ED, income tax और जाने क्या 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 क्या, आप सब एक आ, सिरा पकड़कर चलते हैं।
बोलिए बोलिए।
लेकिन बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो बीजेपी में नहीं गए। मैं सुष्मिता देव का ज़िक्र करूँगी। मिलिंद देवड़ा तो अभी हाल ही में छोड़कर गए, शिवसेना गए, वो बीजेपी गए भी नहीं।
क्योंकि बीजेपी में जगह नहीं थी उनके लिए। बंबई में उनके जगह शिवसेना में थी। बीजेपी उनको राज्यसभा नहीं दे रही थी, शिवसेना का शिंदे गुट उनको राज्यसभा दे रहा था।
नहीं, कांग्रेस में क्यों लोग जगह नहीं देख रहे हैं अपनी?
मैं तो मिलिंद मेरे बहुत अच्छे, मैं बोल रही हूँ, मिलिंद मेरे बहुत अच्छे मित्रों में से एक है और उस डिस्क्लेमर के साथ मैं कह रही हूँ, मिलिंद ने पिछले दस सालों में सरकार के खिलाफ कौन सा मोर्चा खेला, खोला?
जी।
कितनी बार सरकार के खिलाफ खुलकर सड़कों पर मिलिंद आपको लड़ते हुए दिखे? ये सवाल मैं पूछूँगी, ये सवाल मैं ज्योतिरादित्य जी के लिए पूछूँगी, ये सवाल मैं अमरिंदर सिंह जी के लिए पूछूँगी। किसान आंदोलन हो रहा है, पंजाब का किसान जाके अमित शाह से मुलाकात कर रहा है क्योंकि उनके लड़के के खिलाफ ईडी का मोर्चा खुला हुआ है। तो ऐसे लोग हमारे साथ न रहकर भाजपा में ही रहे तो बहुत अच्छा है। लेकिन मैं एक बात कह के अपनी बात का अंत करती हूँ। चले थे कांग्रेस मुक्त भारत बनाने, कांग्रेस युक्त भारतीय जनता पार्टी ज़रूर बना ली है। और अंत में इनकी हिपोक्रेसी दस सेकंड में सिर्फ़ ये बोलनी है, इनका पाखंड और इनका ओछापन ये है कि जिन जिन लोगों पर आरोप लगाते थे परिवारवाद का, भ्रष्टाचार का, फलाने केसेस का, उनको गंगा में नहलाकर, गोता खिलवाकर, साबुन तेल से सफ़ाई कराकर अपने में शामिल कर लो, सब चंगा सी, सर्व से धुलाकर गंगा जल में गोता लगवा दिया गया है।
अच्छा सुप्रिया जी, लड़ाई कमज़ोर होती है क्या या नहीं होती?
हेमंत बिस्व शर्मा, नारायण राणे, कहाँ है ये लोग?
इतने बड़े बड़े लोगों के चले जाने से भाई महाराष्ट्र तो तकरीबन खाली हो गया ना। राहुल गांधी की न्याय यात्रा महाराष्ट्र पहुँची तो अगुवानी करने के लिए बड़ा नेता नहीं था कोई।
मेरा आप ये क्या बोल रही हैं?
हम्म।
अगुवानी करने के लिए नहीं था। नाना पटोले से लेकर जितने बड़े बड़े नेता हैं, बाला साहब थोरट, ये सारे बड़े नेता अपने क्षेत्रों के हैं। एक अशोक चौहान जी के जाने से मैं तो फिर पूछूँगी ना, अशोक चौहान जी पर अगर ईडी का केस ना होता, उनकी लड़की के खिलाफ मोर्चा ना खोला होता, तो क्या वो जाते?
हम्म। हम्म।
किस तरह का प्रभाव, किस तरह का प्रेशर उनसे था, किसी महाराष्ट्र के लोग से पूछ लीजिएगा। मैं फिर से कहूँगी, ऐसे लोगों के जाने से जो सैद्धांतिक रूप से कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज है, हमारी लड़ाई और प्रखर और मजबूत होती है। वो लड़ाई पिछड़ों की, आदिवासियों की, दलितों की, शोषितों की, युवाओं की, बेरोजगारों की, महिलाओं की लड़ाई है।
हम्म।
उसमें कोई नेता रहे या जाए, मुझे लगता है लड़ाई जो है वो उन लोगों के द्वारा लड़ी जाती है जो आपकी विचारधारा में सौ परसेंट यकीन करते हैं।
तो लड़ाई प्रखर हुई है, लड़ाई प्रखर हुई है सुप्रिया जी, है ना?
अगर कोई संशय से बुदबुदा रहा है, उसका चला जाना ठीक है।
ये मान लें कि लड़ाई प्रखर हुई है।
बिल्कुल हुई है।
मनोज सिंह।